ग्लोबल संकेज जैसा की कुशल ने भी बताया कि वंस अगेन बिलकुल बैंक ओन है हमारे फेवर में है लेकिन हमारे लिए आज घरेलू बाजार में इंपॉर्टन दिन है क्रेडिट पॉलिसी है एक्सपाइरी का दिन है सर बाजार में क्या मूड मिजाज रहेगा क्या करना पूरा एक्शन पैक दिन है तो दो तरीके से देखना चाहिए एक पुरिट पॉलिसी पहले और एक पुरिट पॉलिसी के बाद तो जैनली गवर्णन साब ताय करेंगे कि बाजार की दिशा दशा क्या रहेगी लिए कि उससे पहले का जहां तक महाल है वो काफी बहतर है एक बहुत अच्छी बात जो है जो गरेलू आंकरों में दिख से ही होई है कि कलिकर सेशन में नेट-नेट एफाइस की तरफ से पहली बार लंबे समय के बात केश और वाइदा कारोबार के आंकरों मिला कर देखें तो खरीदारी के आंकरे आते हुए दिखें स्टॉक फूचर मे इंडेक्स फूचर में खरीदारी की और कैश मार्केट में लंबे समय बाद बिकवाली का जो आंकरा हो हजार क्रोड से नीचे कारों उससे कहीं ज्यादा इंफेक्ट दूना खरीदारी का आंकरा गरेलू फंड की तरफ से आता हो दिखा तो दो अच्छी चीज़े होई है ए क्रेट पोलिशी तक के लिए इनको ज्यान में रखिए है तो अच्छी चाहिए और कम गेप के साथ 40,000 पोइंट की उपर पुले लिखती तो आपके लिए खरीदारी करने का एक मोगा बन जाएगा इसमें कोई डाउट ने तो जो रेंज आपके लिए सपोर्ट के तौर पर वो 17,275,173,175 की रेंज आपके लिए निकल कराती है जहां पर आपको फोकस करना है सपोर्ट के लिए आज़े हैं यहां से हम उपर बढ़ते रगर आगे चलते हैं तो 17,575,17625 यह तुरंट प्रभाव से रेंज यह जानत जाने की कोशिश कर सकता है और उसके बाद 17,757, सब्सक्राइब कराता है तो इस रेंज की तरफ जाने की कोशिश निफ्टी की हो सकती है एक बार 17,500 को पार करके ठीके तो जिसकी संभावना पूरी है कि आज़र 17,500 के हास्वा से इसके ऊपर फिलने की कोशिश करेंगे बैंग इफ्टी का जहां तक सवाल है 38,050, 38,200 स्ट इस रेंग इफ्टी भी जाने की कोशिश करके ता है बस यह सारे लेवल त यह सारे रेंज को पोलिसी के लिए आज से जान में रखें और एक बार क्रेट पोलिसी के बाद बाद का बीएवर का बहुता है वो देखकर फिर आगी ली चालता ही जरेंगे आपकी सहुलियत के लिए मैं अनल सर की जो लेवल्स उन्होंने निफ्टी बैंक निफ्टी के दिये है वो रिपीट कर देती हूँ 17,275,350 एक सपोर्ट रेंज रहे कि निफ्टी में अपसाइड में 17,500 पार होगा जिसकी पूरी-पूरी संभावना है 17,575,625 ये एक अपर रेंज के तौर पर साबित होगा सिमिलरली बैंक निफ्टी यहाँ पर और भी बहतर कन्विक्शन है 38,050 से 200 ये एक तगडी सपोर्ट रेंज का काम करेगा वहीं अपसाइड में अनिल सर को लगता है कि 49,000 का लेवल पार होने की पूरी-पूरी संभावना है लेकिन कॉशिस नोट पर एक अपर रेंज 38,850 से 49,025 के आसपास की है थोड़ा लंबा निकलेंगे तो फिर 49,300-400 ये गोइंग फॉरवर्ड एक अच्छी खासी अंबिशिस टारगेट रेंज साबित होती दिख रहे है